हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Technical Service। आप इस वीडियो में सीखिएगा Samsung top load washing machine है, इसमें roller टूट गया है। ये देखिए, ये चलते चलते घिसा के ये टूट जाता है roller, तो उसके कारण ये pulsator भी पूरा डैमेज हो जाता है। तो इसको हम लोग चलिए चेंज करते हैं। स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये कैप को हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। ये लॉक में फंसा हुआ रहता है, ये खुल गया है कैप को। अब ये नट को भी हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। ये टी रिंच है, टी रिंच की मदद से हम लोग बाहर निकाल लेते हैं। दस नंबर का टी रिंच है। ये नट को बाहर गोल गोल घुमा के बाहर निकालते हैं। ये नट पूरा बाहर नहीं निकालिए ताकि ये pulsator निकालने में बहुत दिक्कत होगा। तो लास्ट में फंसा हुआ रहने दीजिए ताकि आराम से ये नट को हल्के, देखिए ये हल्का में फंसा हुआ ये आराम से निकल गया। और पूरा निकाल लेंगे तो फिर दिक्कत होता है निकालने में pulsator. ये roller है, ये टूट गया है, देखिए ये घिसा के टूट गया था। तो इसको हम लोग पहले पानी डालेंगे इसमें। ये जितना भी pulsator का डैमेज हुआ होगा वो प्लास्टिक इसमें ऊपर बाहर आ जाएगा, यानी ऊपर जाएगा। तो उसको निकाल लेते हैं ताकि फिर ये ड्रेन में जाके ये ब्लॉक हो जाएगा, फिर ड्रेन का प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसको अभी हम लोग स्पीड में चला के ये ड्रेन को बाहर निकालेंगे और ये ड्रम भी साफ़ हो जाएगा। ये स्पीड में चला दिए, ये पानी बाहर निकल रहा है। और जितना भी कचरा होगा ये पहले निकल जाएगा, ये फंसा होगा नहीं। तो अब इसको चलिए, ये पानी पूरा निकल गया। अब हम लोग नया pulsator लगाते हैं। ये देखिए ओरिजिनल pulsator है Samsung का। इसको हम लोग चलिए अच्छा तरीका से बैठा लेते हैं लॉक में। ये गोल गोल घुमा के ये बैठ गया। तो इसमें हम लोग अब नट लगाते हैं। ये ये नट लग रहा है। अब इसको फुल टाइट कर लेते हैं हम लोग।
टी रिंच से इसको टाइट करेंगे अब हम। अब फुल टाइट हम लोग इसको करते हैं। ये देख, ये पूरा फुल टाइट हो गया। तो अब इसमें हम लोग कैप को लगा लेते हैं। ये लॉक में नहीं बैठ रहा है। अब देखिए ये हम लोग लॉक में बैठा लेंगे। ये हल्का सा पुश कर देंगे तो ये बैठ जाएगा। अब इसको एक बार फिर से हम लोग चला के चेक कर लेते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन।